सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर से दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम मस्त चटपटे चटाकेदार सुहाने सफ़र और वादियों की याद दिला देने वाला चना चाट, जो कि बहुत ही आसानी से किचन के मसालों के साथ बनकर तैयार हो जाएगा। और आज हम इसे दो तरीके से बनाना बताएंगे, जिसमें आप चाहें तो इसे साइड डिश के रूप में खाने के साथ में सर्व करें या फिर ब्रेकफास्ट या ब्रंच में चाट की तरह इसे एंजॉय करें। और यकीन मानिए ये दोनों सूरतों में ही काफ़ी मज़े का लगता है। तो एक बार इस रेसिपी को आप मेरे बताए तरीके से बनाकर देखें, आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो आइए बिना देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है काला चना, जो कि वज़न में है 250 ग्राम। और आप इसे अच्छे से ना साफ़ कर लें, इसमें अगर कोई कंकर पत्थर हो उसे निकाल लें। उसके बाद में हमें इसे भिगोना है, तो इसे साइड में कर देते हैं। और मैंने कुछ देर के लिए इसे भिगो कर रख दिया था। तकरीबन 3 से 4 घंटे लगते हैं और ये अच्छे से फूल कर तैयार हो जाता है। और अगर आप ज़्यादा जल्दी में हैं तो आप पानी को एकदम गर्म करके आप उसमें इसे भिगो दें, तब भी ये तैयार हो जाएगा। अब हम इसे कुकर में डाल देते हैं। साथ ही में हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक, ताकि जो चने हैं ना हमारे उसमें अंदर तक नमक हो सके। उसके बाद में इसका ढक्कन लगाएंगे और इसके विसल आने देंगे। तो गैस पर रख देते हैं हम और 3 विसल आने देंगे। तो देखें इस तरीके से मैंने गैस पर रख दिया है और गैस की फ्लेम जो है ना मीडियम टू हाई के बीच में है। अब जब तक हमारे चने उबलते हैं मसाले को देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 1.5 बड़े चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच भुना जीरा पाउडर, 3 बड़े चम्मच ले लिया है मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर, 1 चम्मच ले लिया है यहाँ पर चाट मसाला, आधी चम्मच गरम मसाला, चौथाई चम्मच ले लिया है काली मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच ले लिया अमचूर का पाउडर, आधी छोटी चम्मच ये हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच ले लिए यहाँ पर हींग, आधी चम्मच ले लिया है काला नमक, 1 चम्मच ले लिया है कश्मीरी लाल मिर्च, नमक अपने स्वाद अनुसार ले लें, और 1 चम्मच ले लिया है मैंने यहाँ पर चना मसाला। अब इन सभी मसालों को मिक्स कर लेते हैं इस तरीके से। और आप चाहें तो इस तरीके से प्रीमिक्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। फिर आपको जब भी ये चना चाट बनाना हो इसमें से आप डाल दें और तैयार कर लें। अब इस मसाले को सारे को हम एक कटोरी में डाल लेंगे, क्योंकि हमें इस मसाले को भिगो कर रखना है, क्योंकि पानी में भीगने से मसाला जो है ना वो अच्छे से फूल कर तैयार हो जाता है और इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। पहले के टाइम पे कुछ औरतें इसी तरीके से मसाले को बनाकर रखा करती थी। और अब हम इसमें पानी डाल देंगे और देखें इस तरीके से ना हमें इसको मिलाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मसाले को भिगोते वक्त पानी की कमी थोड़ी महसूस हो रही है, तो मैंने थोड़ा बहुत पानी जो बचा कर रखा था वो भी इसमें ऐड कर दिया है। तो पूरा मिलाकर मैंने इसमें 200 एम एल जितना पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से भिगो दिया है। अब इसको ढक्कन लगाकर कुछ देर के लिए रेस्ट करने देंगे। तब तक हम चने को संभाल लेते हैं कि उबल कर तैयार हुए हैं कि नहीं। तो चने जो है ना हमारे अच्छे से उबल गए हैं, 3 विसिल इसमें आ गई थी। अब हम इसको एक बाउल में खाली कर लेते हैं।
और स्ट्रेनर लगा देना ज़रूरी है ताकि जो पानी है वो सेपरेट हो जाए, क्योंकि हम पानी को इस चने बनाने में काम में लेने वाले हैं। तो देखें इस तरीके से फोड़ कर देख लें आप, आसानी से इस तरीके से हो रहे हैं, इसका मतलब चने जो है हमारे उबल कर तैयार हो गए हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ और गैस की फ्लेम को ऑन करके इस पर एक बर्तन रख दिया है और उसमें डाल दिया है मैंने थ्री टेबल स्पून जितना कुकिंग ऑयल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा आधी छोटी चम्मच डाल देंगे इसमें जीरा। साथ ही में जो मसाला हमने भिगो कर तैयार रखा था वो इसमें ऐड कर देना है। थोड़ा आहिस्ते से करें क्योंकि इस वक्त जो तेल है ना वो गर्म होता है और मसाले में हमारा पानी ऐड होता है। अब इसमें मैंने वही पानी डाल दिया है जिसमें हमने चनों को बॉईल करके रखा था और वो भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से इस मसाले को हमें अब क्या करना है, भून कर तैयार करना है। अब जब तक हमारा मसाला तैयार हो रहा है ना, हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जितना ग्रेट किया हुआ अदरक, ये एक इंच अदरक का टुकड़ा है। साथ ही में इसमें कुछ हरी मिर्चें डाल देंगे जो मैंने इस तरीके से चीरा लगा लिया है। तो दो ले ली है मैंने लाल मिर्चें और दो ही ले ली हैं हरी मिर्चें। आपको अगर तीखा कम पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद में जो चने हमने उबाल कर रखे थे वो इसमें डाल देते हैं। साथ ही में जो पानी हमने सेपरेट किया था ना वो भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में हम इसमें एक इंग्रेडिएंट और डाल देते हैं जो कि कसूरी मेथी। इसको डालने से भी ना इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो वन टीस्पून जितना मैंने ये ले लिया है और इसे इस तरीके से ना हथेली में रब करके डालना होता है, इससे इसकी खुशबू काफ़ी अच्छी आती है। और उसके बाद में फिर से एक बार मिक्स कर लें इसको इस तरीके से और उसके बाद में हम इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। पाँच मिनट जैसे ही हो जाएंगे तो इसको संभाल लेते हैं। तो सारा का सारा जो ऑयल है ना वो भी इसमें अच्छे से सेपरेट हो गया है। अब इसे मिक्स करके देख लेते हैं तो बहुत ही लजीज से हमारे चने बनकर तैयार हुए हैं, एकदम स्ट्रीट स्टाइल चने बनकर तैयार हुए हैं। इस तरीके के लाजवाब चने खाकर ना आपको बहुत बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो आप ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई करें। अब इसके बाद में हम इसमें डाल देते हैं एकदम लास्ट इंग्रेडिएंट जो कि है हमारा धनिया पत्ती, क्योंकि इसके बिना तो इसका जो टेस्ट है और जिसका लुक है ना वो एकदम ही अधूरा है। और एक बार फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ी देर इस तरीके से खुला करके पकाने से इसका जो पानी था ना वो भी एकदम अब खुश्क हो गया है। तो अब मैं आपको इस तरीके से दिखाती हूँ कि कितने चटपटे से हमारे चने बनकर तैयार हुए हैं। जब हम छोटे थे ना तो हमारी गली में एक अंकल बेचने आया करते थे और बहुत ही लाजवाब चने लाते थे और आज जो है इसको देखकर वही बचपन की याद आ गई है। तो आप चाहें तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं या फिर अगर आपको चाट बनाना हो तो आप इसे एक बाउल में खाली कर लें। तो मुझे तो यहाँ पर इसका चाट बनाकर तैयार करना है तो मैंने इसे ना बाउल में खाली कर लिया है। अभी ये गर्म है, कुछ देर के लिए इसे ठंडा होने देंगे। तो अच्छे से इसे फैला देते हैं ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए।
तो देखें कुछ देर बाद में ये ठंडा हो गया है। अब इसको मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसमें डालते हैं चाट को मज़ेदार करने वाले कुछ इंग्रेडिएंट। तो ये मैंने आलू उबाल कर रखा है, तो एक कटोरी आलू ले लिया है, छोटी कटोरी है और आलू जो है यहाँ पर एक मैंने ले लिया था। एक कटोरी ले लिया है मैंने यहाँ पर चॉप किया हुआ टमाटर, ये भी एक ही टमाटर था। आधा प्याज ले लिया है जो कि आधी कटोरी हुआ है और ग्रीन चिली इसमें डालना ऑप्शनल है क्योंकि हम काफ़ी सारी मिर्ची डाल चुके हैं। और लास्ट में मैंने डाल दिया कुछ धनिया पत्ती और थोड़ा सा नमक। अब और ज़्यादा मसाले तो हम इसमें डालेंगे नहीं क्योंकि चनों में ऑलरेडी मसाले हैं, लेकिन इसका फाइनल टेस्ट जो है ना वो बढ़ाने के लिए हम इसमें डाल देंगे नींबू। तो एक नींबू का रस मैंने इसमें डाल दिया है। आपको अगर खट्टा ज़्यादा पसंद है तो आप नींबू थोड़ा सा और भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और अच्छे से इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें और उसके बाद में हमें इसे सर्व कर लेना है। तो देखें बहुत ही लाजवाब सा चना चाट हमारा बनकर तैयार हुआ है। और अगर आप इसको और भी ज़्यादा हेल्दी रखना चाहते हैं तो मसाले को भूनने की बजाय उबले हुए चनों में ड्राई मसाले भी डाल सकते हैं। और बाकी जो चाट का सामान हमने इसमें डाला है बस वो इसमें ऐड कर दें और ये चाट हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो देखिए मैंने इस तरीके से सर्व कर लिया है और एकदम लाजवाब लग रहा है ये दिखने में और यकीन मानिए टेस्ट में ये बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाला है। आप इसे ज़रूर से ट्राई करें। और रेसिपी अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आ सकूं। और दुआओं में याद रखें। Thank you.